आदिम काल या उससे पहले से आज तक हम सभी इंसान हमेशा ही रिश्तों के साथ रहे हैं और हमारे रिश्ते ही हमें सफलता और खुशियाँ दिलाते आए हैं। और आज के वक्त रिश्तों की खूबसूरती ख़त्म होती जा रही है और बहुत से लोगों को पता ही नहीं होता कि ऐसे हालात में वो क्या करें या कैसे वो अपने रिश्तों की खूबसूरती को बढ़ा सकते हैं। अगर आपका भी यही प्रॉब्लम है तो आज का वीडियो आपके लिए ही है। आज मैं आपको कुछ ऐसी सिंपल टिप्स बता रहा हूँ जिनको अपनाकर आप ना केवल अपने सभी रिश्तों को खूबसूरत बना सकते हैं, बल्कि आप अपनी सफलता और खुशियों को भी बढ़ा सकते हैं। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिए और जो बता रहा हूँ उसे अपनी लाइफ का हिस्सा बनाने की कोशिश करिए। रिश्ते में खूबसूरती बनाकर रखने के लिए पहली ज़रूरी बात है कि आप अपने रिश्तों को और उनसे जुड़े हुए लोगों को जज मत करिए, या एक शब्द में कहें तो जजमेंटल मत बनिए। जजमेंटल शब्द का मतलब बहुत ही गहरा होता है। इस शब्द का हिंदी में मतलब होता है पूरी बात पता होने के पहले ही किसी के बारे में अपनी राय बना लेना। जब आप किसी के बारे में कोई राय बना लेते हैं तो आप उन लोगों से बिल्कुल वैसे ही व्यवहार करते हैं जैसे आपने राय बना रखी थी, और ये रिश्तों के लिए कभी भी अच्छा नहीं होता। चलिए इसे उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए एक लड़का और लड़की हैं जो एक दूसरे से प्यार करते हैं। उनका रिश्ता बहुत ही प्यारा है, मीठा है, लेकिन अचानक से कुछ ऐसा हुआ कि लड़के के ऑफिस में काम बढ़ गया, लोगों को नौकरी से निकाला जाने लगा और लड़के के ऊपर दुगना प्रेशर आ गया। उसे अपनी नौकरी की भी चिंता है, काम भी दुगना करना पड़ रहा है और इस वजह से वो खुद को खाने और सोने के लिए भी ठीक से वक्त नहीं दे पा रहा। पर वो नहीं चाहता कि वो जिस लड़की से प्यार करता है वो ज़रा भी परेशान हो, तो वो पूरी बात लड़की को नहीं बताता और सिर्फ ये कह देता है कि ऑफिस में थोड़ा वर्कलोड है। लेकिन इस एक्स्ट्रा लोड की वजह से वो अपनी गर्लफ्रेंड को टाइम नहीं दे पा रहा और इस बात से लड़की को बुरा लग रहा है। अब हम इंसानों में जजमेंटल नेचर बाय डिफ़ॉल्ट होता है और इसी वजह से लड़की ने ज़रा भी सिचुएशन को समझने की कोशिश नहीं करी और उसने ये राय बना ली कि मेरा बॉयफ्रेंड तो मुझे इग्नोर कर रहा है, टाइम नहीं दे रहा और इसी तरह की दूसरी बातें। थोड़े वक्त लड़की ने ये राय अपने अंदर रखी और उसके बाद इसी जजमेंटल सोच की वजह से लड़के से लड़ाई शुरू कर दी। लड़का पहले ही अपनी नौकरी में परेशान है और अब इस बात की वजह से वो और ज़्यादा परेशान हो जाएगा और जो बातें प्यार की वजह से छुपाई जा रही थी वो लड़ाई का कारण बन जाएंगी। अब यहाँ मैं किसी जेंडर को सही और गलत नहीं कह रहा हूँ, ना ही मैं ये कह रहा हूँ कि जो भी होगा सिर्फ इसी उदाहरण के आसपास होगा। यकीन जानिए हम सभी जजमेंटल होते हैं, ये हमारे नेचर में है। हम अपनी सोच के आधार पर बिना किसी एक्चुअल फैक्ट के दूसरों के बारे में राय बना लेते हैं और राय बनाने की ये आदत ही हमारी लड़ाइयों का कारण बनती है और हमारे खूबसूरत रिश्तों की खूबसूरती को ख़त्म करती है। आपको अपने ह्यूमन नेचर को समझकर अपनी राय बनाने की आदत को थोड़ा सा बदलना होगा और अपनी राय को फैक्ट्स के आधार पर बनाना होगा, सवालों के आधार पर बनाना होगा। जब आप ऐसा करेंगे तो आपके रिश्ते बहुत खूबसूरत हो सकते हैं। और कैसे, चलिए इसे भी मैं अपने पुराने उदाहरण से समझाने की कोशिश करता हूँ। जब लड़के ने टाइम देना कम कर दिया तो कोई भी नेगेटिव राय बनाने की जगह लड़की को फैक्ट्स की तरफ देखना चाहिए और सवाल करना चाहिए। पहला फैक्ट ये है कि अब के पहले तो हमेशा टाइम मिलता था, केयर मिलती थी, लेकिन अब नहीं मिल रही है। और अगर नहीं मिल रही है तो क्यों नहीं मिल रही? अब इस क्यों का जवाब भी फैक्ट्स के आधार पर ढूंढना चाहिए। अगर लड़की को पता है कि मेरा बॉयफ्रेंड वर्क में बिजी है तो उसे सवाल करना चाहिए कि कितना बिजी है, क्या वो सच में इतना बिजी है या उसकी परेशानी जितनी दिख रही है उससे कहीं ज़्यादा है। जब इस तरह के सवाल होंगे तो जो राय बनेगी वो फैक्ट्स के बेस पर बनेगी और उसके बाद गलतफहमी और लड़ाई के चांसेस भी बहुत कम रहेंगे। तो मैं फिर से कहता हूँ कि लोगों के बारे में कोई भी राय पूरी जानकारी के बिना मत बनाइए, और जब आप ऐसा करेंगे तो रिश्ते बहुत ही खूबसूरत होंगे, ये बात भी तय है। रिश्तों को खूबसूरत बनाने का दूसरा नियम है, अपने रिश्तों को ग्रांटेड मत लीजिए। दूर के रिश्तों में तो ये फिर भी कम होता है, लेकिन नज़दीकी रिश्तों में हम अक्सर ही अपनों को ग्रांटेड लेने लगते हैं और ये बात भी रिश्तों की खूबसूरती और मिठास को ख़त्म कर देती है। मैं आपको एक सवाल से इस बात को समझाने की कोशिश करता हूँ और आप खुद ही समझ जाएंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अगर आपकी शादी को कुछ साल हो चुके हैं तो आप ही बताइए कि पिछली बार आपने अपने काम से घर आने के बाद अपनी पत्नी से बिना किसी कारण ये कब पूछा था कि डार्लिंग तुम कैसी हो? और यही सवाल पत्नियों के लिए भी है कि आपने पिछली बार अपने पति से प्यार से कब पूछा था कि कैसे हो। यही बात आपके माता-पिता के लिए भी लागू होती है और दोस्तों के लिए और किसी और करीबी के लिए भी। असल में हम में से अधिकतर लोग अपनों से उनका हालचाल पूछते ही नहीं हैं, क्योंकि हम उनको ग्रांटेड लेने लगते हैं और ये बात रिश्ते की खूबसूरती को ख़त्म भी करती है। अगर आप चाहते हैं कि आपके अपनों से आपके रिश्ते बहुत खूबसूरत बने रहें तो आपको अपनों को ग्रांटेड लेना बंद करना होगा। आपको अपनों की केयर हमेशा ही वैसे करनी होगी जैसे आप दुनिया की केयर करते हैं। आपको अपनों से अक्सर पूछना होगा कि आप कैसे हैं और आपको ये बात पूरे दिल से करना होगी। ये बात बहुत छोटी सी लगती है लेकिन इसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा होता है। तो कोशिश करिए इसे शुरू करने की और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ आपकी लाइफ बहुत खूबसूरत हो जाएगी। रिश्तों को खूबसूरत बनाने का तीसरा और सबसे ज़रूरी नियम है कि मैं की जगह हम का होना। आपको समझना होगा कि दुनिया में कोई भी रिश्ता किसी एक इंसान से नहीं बनता, इसमें कम से कम दो लोगों का होना ज़रूरी होता है।
लेकिन लोग अक्सर सिर्फ मैं या तुम में लगे रहते हैं और हम कितना ज़रूरी है उसे पूरी तरीके से भूल जाते हैं और ये बात रिश्तों की खूबसूरती को ख़त्म कर देती है। चलिए इसे भी उदाहरण से समझाता हूँ जो कि बहुत कॉमन हो सकता है। एक पति और पत्नी हैं जिसमें पत्नी घर संभालती है और घर की जिम्मेदारियों को पूरा करती है। उसके लिए पत्नी को बहुत सी तकलीफ़ों से भी दो चार होना पड़ता है। कई बार परेशानियां बहुत ज़्यादा भी हो जाती हैं, लेकिन पत्नी अपनी जिम्मेदारियों से पीछे नहीं हटती। पति बाहर का काम देखता है, परेशानी उठाकर पैसे कमाता है और वो चाहे जितनी परेशानी आए अपने परिवार का पूरा ध्यान रखने की कोशिश करता है और चाहे जो हो जाए वो परिवार पर दुखों की कोई परछाई पड़े तो उसे अपने ऊपर ले लेता है। अब यहाँ तक तो ठीक है, दोनों ही लोग अपनी जिम्मेदारियों को निभा रहे हैं, परेशानियों को भी उठा रहे हैं, लेकिन कई बार हम अपनी परेशानी से इतना परेशान हो जाते हैं कि हमें सामने वाले की परेशानी तकलीफ़ दिखती ही नहीं। हमें लगता है कि हमारा ही दर्द और दुख सबसे बड़ा है और इस वजह से हम लड़ने लगते हैं। अब मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि आप अपने दर्द को इग्नोर कर दीजिए, लेकिन आप अपने रिश्तों के दर्द और परेशानियों को भी समझने की कोशिश करिए। अगर आप सिर्फ अपनी खुशियों की बात करेंगे, अपनी परेशानियों की बात करेंगे, अपनी ही चिंता करेंगे, तो आपके रिश्ते कभी भी खूबसूरत नहीं हो सकते। लेकिन अगर आप बात करेंगे आपके साथ ही अपनों की तकलीफ़ों की, परेशानियों की, और आप उनकी तकलीफ़ों को सुनेंगे, उनको सुलझाने की कोशिश करेंगे, तो आपके रिश्ते बहुत खूबसूरत होंगे, ये बात भी तय है। ये सिर्फ तीन टिप्स हैं, लेकिन मैंने इसी तरह की कई टिप्स दी हुई हैं मेरी किताब सफलता और खुशियों के दस सवाल में। इस किताब को लिखते हुए मैंने बात करी है सवालों की। ये सवाल हैं पैसे के बारे में, परिवार के बारे में, दोस्ती के बारे में, खुशियों के बारे में, पेरेंटिंग के बारे में, और ऐसे ही कई और मुद्दों को मैंने अपनी किताब में उठाया है। जब आप इन सवालों को समझेंगे और इन सवालों के जवाब को समझेंगे तो मुझे यकीन है आप अपनी लाइफ में सफलता और खुशियों को पाने में कामयाब हो जाएंगे। आप अपनी लाइफ की बहुत सी प्रॉब्लम का सलूशन ढूंढ पाएंगे और आपके रिश्तों के बीच खूबसूरती बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, ये बात भी निश्चित है। तो अगर आप मेरी किताब सफलता और खुशियों के दस सवाल को ख़रीदना चाहते हैं तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, पिन किए हुए कमेंट में मिल जाएगी। आप वहां से जा कर के ख़रीद सकते हैं और आप पढ़ने के बाद अपना ओपिनियन, अपना रिव्यू, अपने कमेंट्स मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये किताब आपको कैसी लगी। तो अब आप किताब खरीदना चाहते हैं तो उसे खरीदिए। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन दबा दीजिए ताकि आप मेरे कोई वीडियो कभी भी मिस ना करें। अभी के लिए इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलता हूँ। तब तक अपना प्यार और वक्त देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।